दोस्तों, आप हमेशा से ट्रेडर बनना चाहते हैं, बट ट्रेडर बनना इतना आसान नहीं होता। आप यहाँ पर अपने सेटअप के अकॉर्डिंग वेट कर रहे हैं मार्केट का, आपको कंफर्मेशन मिल जाती है मार्केट में, आपको मार्केट अपॉर्चुनिटी भी दे देता है, फिर भी आप ट्रेड नहीं कर पाते, आपको एंजाइटी होती है, आपको कंफर्मेशन के बाद भी आप एंटर नहीं कर पाते। आपको लगेगा कि अगर मैंने यहाँ पे ट्रेड कर ली तो मेरे को लॉस तो नहीं हो जाएगा, और देखते ही देखते मार्केट आपके सेटअप को राइट प्रूफ करता है और मार्केट उसी दिशा में जाता है जहाँ पे आप सोच रहे होते हैं, बट आप ट्रेड नहीं कर पाते, मिस कर देते हैं। फिर आपको फील होगा कि यार मैंने क्या कर दिया, मैं ले लेता तो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो जाता। तो दोस्तों, मैं आपको बहुत सारी ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आपका जो ट्रेड लेने का कॉन्फिडेंस है वो बूस्ट अप होगा। और जब मैं अपना ट्रेडिंग करियर स्टार्ट कर रहा था तो मेरे को भी ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती थी, तो मैंने ऐसे क्या-क्या स्टेप उठाए जिससे जो मेरी ये वाली दिक्कत है बिल्कुल दूर हो गई, मैं रिलैक्स होकर ट्रेड करने लग गया, बिल्कुल स्ट्रेस फ्री होकर ट्रेड करने लग गया। तो वही पॉइंट मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों, पॉइंट नंबर वन है और बहुत ज़्यादा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि भाई जो आप कैंडल का कलर यूज़ करते हो, जनरली हम यहाँ पर ग्रीन और रेड कलर का यहाँ पर कलर यूज़ करते हैं। दोस्तों, हमारा जो माइंड है कलर के लिए काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होता है। दोस्तों, अगर मार्केट में ग्रीन कैंडल बनेंगी तो आपको लगेगा यहाँ पर मार्केट ऊपर जा रहा है, सिंपल से बात है, सब इसी रेड को और ग्रीन कैंडल्स को ही यूज़ करते हैं। बट यहाँ पर आपको ऐसा नहीं करना, थोड़ा अटपटा लग रहा होगा, बट यहाँ पे आपको इन कलर्स को यूज़ नहीं करना है, आपको केवल एक कलर यूज़ करना है। दोस्तों, मैं अभी अपना सेटअप दिखाऊंगा कि मैं कौन सा कलर यूज़ करता हूँ। रीज़न सिंपल है, हमारा जो विजुअल परसेप्शन है, हम हमारा दिमाग कलर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होता है। दोस्तों, आप मान के चलिए यहाँ पे क्या होता है कि आपका सेटअप प्रूफ हो गया है और आप यहाँ पर ट्रेड करने वाले हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है, आप जस्ट वेट कर रहे हैं कि भाई मार्केट ने ब्रेकडाउन दे दिया है और एक रीटेस्ट के बाद यहाँ पे मैं ट्रेड करूंगा, ठीक है। मार्केट यहाँ से फॉल होता है, बड़ी बड़ी रेड कैंडल बनाता है, आप खुश होते हैं, बट सडनली यहाँ पे क्या होता है, मार्केट में ग्रीन कैंडल बनना स्टार्ट हो गई है। दोस्तों, अभी आप यहाँ पर मार्केट को सेल सेल सेलर की नज़र से देख रहे हैं कि मैं यहाँ पे सेल करूंगा, बट मार्केट में जनरली ग्रीन कैंडल यहाँ पर बनने लग गई। तो यहाँ पे आपको जो आप सेल करने के लिए बैठे हैं, बट यहाँ पे जैसे ही आप मार्केट में ग्रीन कैंडल्स देखेंगे तो यहाँ पे आपका जो दिमाग है वो इसको अपोजिट वे में लेने लग जाएगा। मतलब आप पहले सेल के प्रोस्पेक्टिव से मार्केट को देख रहे हैं, बट यहाँ पे हालांकि मार्केट इसको रीटेस्ट करके नीचे आएगा, आपका दिमाग उसके लिए भी तैयार है, बट जैसे ही आप मार्केट में ग्रीन कैंडल देखेंगे तो यहाँ पे इस पॉइंट पे आप यहाँ पर इसको सेल करने से कतराएंगे। अब दोस्तों, मैं यहाँ पे आपको एक अपना सेटअप दिखाता हूँ, मैं क्या यूज़ करता हूँ। दोस्तों, यहाँ पे ये मेरा सेटअप है, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर एक ही कलर चूज़ किया हुआ है, हल्का ब्राउनिश सा कलर मैंने डाला हुआ। अब यहाँ पे आप मेरे को देख के बताइए कौन सी रेड कलर है और कौन सी यहाँ पर ग्रीन कलर कैंडल बनी हुई है। तो सेम सेटअप है, सब कुछ, कुछ भी यहाँ पे अलग नहीं है। अगर मैं यहाँ पे होता तो जब मार्केट ऐसे ऊपर जा रहा होगा बिल्कुल सेम चार्ट है, देखिए। तो यहाँ पे मेरे को बिल्कुल भी एनजाइटी फील नहीं होगी। यहाँ पे अगर यहीं पे आप अगर दूसरा चार्ट देखेंगे तो यहाँ पे आपको ग्रीन कैंडल बनती नजर आएंगे, बट यहाँ पे मेरे को बिल्कुल भी फील नहीं होता और मैं बिल्कुल अपने सेटअप पे सेल करने के लिए रेडी रहूँगा। बट अगर वहीं आप इस दूसरा चार्ट देखेंगे तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा अजीब लगेगा। यहाँ पर जैसे ही आप ग्रीन कैंडल बनता देखेंगे तो आपका दिमाग इसको फटाक से रीड कर लेगा और आप जो सेल करने के मूड से बैठे हैं।